Welcome back दोस्तो UFC दोस्त YouTube चैनल पे तो आज का वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो होने वाला है और इस वीडियो पे मैं पिछले 3-4 दिन से रिसर्च कर रहा था इस पे वर्क इन कर रहा था मैं एक चीज बिल्कुत डेफिनेटली कह सकता हूँ कि आप सब जब इस वी डबल चैंपियन रह चुका है ऑलमपिक में रेसलर है और ऑलमपिक में गोल्ड मेडल भी निकाल चुका तो आज हम उसकी रेसलिंग को यहां पर एनलाइज करेंगे और उसकी रेसलिंग को कंपेर करेंगे हबीब नुर्मागोमेडव की रेसलिंग से इन दोनों ने रेसलिं तो यहां पर American है, American wrestling को perform करता है और Olympics में जो उसने गोल्ड मेडल जीता था, वो freestyle wrestling की काटिगरी में आता है आप सब यहां पर ध्यान दीजेगा कि मैं wrestling बोल रहा हूं तो कोई normal wrestling नी freestyle wrestling पर ध्यान दीजेगा, क्योंकि यूजुली जो अलमपिक में जो wrestlers होते हूं और जो बड़े-बड़े Olympic wrestlers का आप सबने नाम सुना होगा, in fact इंडिया से भी जो wrestlers जाते हैं वो सारे freestyle काटिगरी में mostly perform करते हैं, तो freestyle wrestling एक type की wrestling होती है ऐसे तो अलग-अलग wrestling भी होती है, Greco-Roman और भी बहुत type की wrestling तो freestyle wrestling competition में जाते हैं, और Henry Sahudo जो यहाँ पर fight करने वाले UFC 288 में उन्होंने Olympic medal भी freestyle wrestling में जीता था, लेकिन on the other hand हम एक और अभी recent के times में एक नया trend UFC में चल गया है, डागस्तानी wrestling, हम सब बहुत बार सुनते हैं वीडियो में fighters को भी बोलते वे सुनते हैं कि डागस्तानी wrestling सबसे strongest है, one of the strongest form of art form है जो कि आप MMA में कर सकते हो, डागस्तानी wrestling यह, डागस्तानी wrestling वो इसके बारे में हम आज इन दोनों wrestling को compare करेंगे, American wrestling और डागस्तानी wrestling और देखेंगे कि कौन किस के लिए जादा बेटर है, UFC में किसका इस्तमाल जादा किया जा सकता है और with examples भी आप सब को समझाऊंगा कि यह कैसे कैसे perform किया जाता है, कैसे कैसे दोनों के बीच में differences है, similarities है लेकिन उससे पहले भाईयों आप सबसे request है कि चैनल को subscribe भी कर दीजेगा, आज का सब गोल है हमारा 1800 subscribers रीच करने का, तो definitely चैनल को subscribe भी कर दीजेगा कि सबसे पहली चीज़ तो हम यहाँ पर बात करते हैं कि base of fighting दोनों fighters का क्या है, हमने यहाँ पर example में लिया है Henry Saudo को, जो की freestyle wrestling perform करते है और डागिस्तानी wrestling के लिए हम यहाँ पर as a example, हभीब को ले रहे, देखिए हभीब का अगर आप fighting style देखेंगे, तो वहाँ पर wrestling तो होता है, definitely वहाँ पर wrestling है Henry Saudo का पूरी तरह से wrestling है, wrestling base है, लेकिन हम यहाँ पर एक और चीज़ देख सकते है, हभीब का fighting style सिर्फ wrestling नहीं है उसके साथ साथ एक word और बहुत बार use होता है, वो है sambo तो देखिए, अब यहाँ पर बात आती है कि sambo क्या होता है, sambo कुछ भी नहीं होता है, sambo का अगर हमें translation करेंगे तो उसका मतलब होता है self defense यह रशिया के time पे, 1920s के time पे, रशिया में एक special form of art form, combat का art form निकाला गया था, develop करा गया था, self defense के लिए इसमें सारी चीज़े involved होती है, इसमें wrestling भी होती है, grappling भी होती है, थोड़ी बहुत striking भी होती है, kicking का भी game होता है तो sambo में सारी चीज़े included होती है, और देखिए, sambo कोई एक तरीके का sambo नहीं होता है, sambo में भी बहुत तरीके का होता है, beach sambo, अलग-अलग तरीके के sambo और Habib जो Sambo में Specialized थे और Habib जिसके World Champion थे Sambo में, वो था Combat Sambo, इसमें Striking का भी बहुत जादे यूज़ होता है, और इसके Matches आप समझ सकते हो, इक तरीके से आप देख सकते हो, तो किक Boxing के Matches से आप ले सकते हो, बहुत सारे American Wrestlers थे, जोनोंना MMA में Transition करा और बहुत अच्छा परफॉर्म करा, उसका Example है, Henry Sahudo, यहाँ पर हम Daniel Cormier को भी देख सकते हैं, कि वो भी Freestyle Wrestler थे, American Wrestling करते थे, लेकिन American Wrestling बहुत Effective होने के साथ साथ, उसके साथ एक Downfall उसका Major यह है, कि वो बहुत tiring होती है, उसके लिए आपको बहुत ज़ादा gas tank रखना पड़ेगा, आप जल्दी थक जाओगे अगर उसको आप 5 round करोगे तो, क्योंकि हम देखते हैं, wrestling के rounds जो होते हैं, वो usually 2 minute के होते हैं, 3 round, और यहाँ पर अपने जो championship matches होते हैं, UFC में, वो 5 minute के 5 round होते हैं, तो आप पुरी तरीके से, पूरे 5 round wrestling करने के लिए, आपको बहुत ज़ादा stamina चाहिए होगा, बहुत ज़ादा कार्डी होगा, तो यह एक बहुत ही major issue आता है, यहाँ पर wrestling के साथ freestyle wrestling, जो कि American wrestling होती है, और at the same time हम यहाँ पर wrestling, जो कि डागस्तानी wrestling है, Sambo को integrate करके जो बनाई गई एक wrestling है, उसके साथ यह problem नहीं आती, क्योंकि वो बहुत ज़ादा well-paced है, उसके लिए 5 rounds के लिए, क्योंकि उसमें striking भी होती है, उसमें kicking भी होती है, पूरे 5 round आपको ground and pound, आपको एक ग्राउंड भी रहना होता है, तो वो एक well-paced तरीके से, यह एक definitely benefit है, डागस्तानी wrestling जो कि Sambo से इंस्पायर होके बनी हुई है, अगला point जो कि American wrestling को लेके मैं आप सबको बताऊंगा, आप American wrestling का aim देखो, यह जो freestyle wrestling जो कि Indian wrestlers भी करते हैं, American wrestlers जो कि Olympic में होती है, इसका aim क्या होता है, इसका aim होता है point score करना, हम आरत दिख सकते हैं कि अगर भी आपका नीचे का back आपको touch कराना होता है, एक wrestler का freestyle wrestling में जो match चल रहा होता है, उसमें एक wrestler का aim क्या होता है, उसमें होता है कि सामने वाले opponent का back touch कराना है ground पे, और जैसे ही back touch होती है, वैसे ही point मिल जाता है, तुरत दोनों को disengage कर दिया जाता है, दोनों fighters जैसे ही ground पे जाते हैं और वहाँ पर point मिलता है, वैसे ही उनको disengage कर दिया जाता है, जादा देर तक ground पे चीज़ें नहीं रहने के लिए होते हैं, एकदम snap तुरत तुरत points होते हैं और तुरत तुरत वापस से standing कर दिया जाता है, तो basically जो American wrestling का aim होता है, वो होता है कि जान बुच के बस वहाँ पर points लेने का, opponent को hold करके रखने का वहाँ पर कोई भी aim नहीं होता है, और at the same time Sambo और जो कि ये जो डागस्तानी wrestling है, जो ये करी जाती है, इसका aim ही होता है कि position पे hold करके रखना, अपने नीचे वाले, अपने opponent को ground पर जितनी जादा से जादा देर तक hold करने का, और वहाँ पर उसके उपर ground and pound भी कर सकते हैं हम यहाँ पर Sambo में, तो ये सारी चीज़े advantage होती है Sambo fighters की, इससे लिए आप सब एक चीज़ और notice कर पाते होगे, कि ये जो American wrestlers जो UFC में fight करते हैं, जैसे Kobe Covington हो गया, या Henry Saudo, या Daniel Kormir, ये सब देख सो, आप एक बार take down करते हैं, तो इसके बाद जो fighters होता है, वो उठ जाते हैं, वापस खड़े हो जाते हैं, usually fighters इनके जो ये take down करते हैं, ये वापस खड़े हो जाते हैं, अगर हम हभीब की, इसलाम, अकाशेव वगएरा की fights देखें, तो उसमें आप देख सकते हो, जब भी ये किसी को take down करते हैं, तो सामने वाले opponent का उठना बहुत जादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि सारा जादा तो लोगों को पता ही नहीं कि ये जो game होता है, कॉमबेट सामबो को, और सामबो से inspired डागस्तानी रसलिंग को, अगरा पॉइंट जो मैं आप सबको explain करूँगा, वो बहुत ही obvious है, freestyle wrestling में कुछ भी striking नहीं होती है, आप किसी भी opponent को hit नहीं कर सकते हो, kicks throw नहीं कर सकते हैं, आप पुरी तरी से ban हो जाओगे, match से disqualify हो जाओगे, तो ये जो wrestlers जो MMA में आते हैं, उनको फिर striking करने के भी ज़रुवत पड़ती है, फिर उनके पास कोई striking का experience नहीं होता है, जो wrestlers MMA में आते हैं, और at the same time, जो Sambo के fighters, जो कि डागिस्तानी wrestling fighters हैं, सामबो में आप strike कर सकते हो, आप पूरा एक punch throw कर सकते हो, boxing जैसा, आप सब को ये शौकिंग लग रहा होगा सुनने में, लेकिन definitely ये सारे rules हैं, आप strike कर सकते हो, आप kick मार सकते हो, तो ये सारे चीज़े भी यहाँ पर involved होती हैं, सामबो में, तो ये सारे fighters पहले सेरी ये सारे चीज़े सीख के transition करते हैं MMA में, तो definitely ये सारे चीज़ों का benefit मिलता है उन सब, तो देखिए, अब मेरा final point यहाँ पर आता है, उनके wrestling career में, तो वो striking से बिलकुल भी दूर रहते हैं, उनको striking नहीं आती है, बिलकुल भी, तो पूरी तरह इसके से उनको striking सीखनी पड़ेगी, क्योंकि रेखिए, wrestling में सिर्फ wrestling है, लेकिन combat sambo में wrestling भी है, striking भी है, combat sambo में एक छोटा सा part है wrestling, उसके अंदर, sambo के अंदर, wrestling, striking, grappling साब आती है, इसका आपको मैं एक example दिखाँ हूँ, तो आप सबको पता है, मैंने share भी बहुत बार कर रहा है, कि मैंने boxing सीखी है, पिछली एक साल से मैं boxing सीख रहा हूँ, काफी सारी fights कर रहा हूँ, तो अब अगर मेरे को यहां पर से boxing से, अगर MMA में transition करना होगा, मेरे को एक MMA fighter बनना होगा, तो मेरे को यहां पर wrestling भी सीखनी होगी, और मेरा फिर भी जो major base होगा, वो मेरा boxing का ही होगा, वो यह सारी चीजे मैं कितनी ज़्यादा भी सीख लूँगा, लेकिन उन सब मैं उतना ज़्यादा master नहीं कर पाऊंगा, On the other hand, कोई Sambo का fighter जो अभी Sambo की training कर रहा होगा, और उसको अगर MMA का fighter बनना होगा, तो उसके पास बहुत सारे advantages होगे, उसके पास kicking game अलरेडी होगा, उसको striking अलरेडी आते होगी, उसको grappling, jiu-jitsu अगरा सब आता होगा, तो उसको यह सारी चीजे और यह सारा transition करना बहुत easy प Combat Sambo को जो fighters होगे, इनको एक बहुत ही जादा significant advantage होता है, MMA में transition करने के लिए, आप सब ध्यान दीजेगा, मैं आपर MMA की बात कर रहा हूँ, Mixed Martial Arts की बात कर रहा हूँ, और बहुत interesting example आप सब के शार्द करना था मुझे, देखिए, हम सब एक fighter को जानते थे, जो की UFC के middleweight division में योएल रोमेरो नाम का, तो अगर आपको योएल रोमेरो के बारे में नहीं पता था, योएल रोमेरो एक बहुत ही तगड़ा wrestler था, रोमेरो ने भी 2002 के Olympics में silver medal जीता था freestyle wrestling में, लेकिन अगर आपने उसकी fights को follow करा होगा, तो wrestling तो बहुत rarely ही करता था, वो takedowns की तरफ जात इसके सारे reasons की योएल रोमेरो क्यों नहीं wrestling यूज करता था, यह जो मैंने पिछले points आपको पताएं उससे हो सकते, सबसे पहला reason की tire out हो जाओगे आप सब, आप सब definitely देख सकते हैं, योएल रोमेरो का cardio issue था already, और अगर वो wrestling करेगा 5 round तो बहुत जल्दी ठक जाएगा, एक आपने Israel Adesanya के उसकी fight देखे होगी, तो उसने Israel Adesanya को take down करा था उस fight में, लेकिन वो take down को जादा देर तक hold नहीं कर पाया था, इसलिए वो take down count नहीं हुआ था वहाँ पर, तो definitely यह सारी चीज़े भी होती कि आप freestyle fighters जादा hold नहीं कर पाते हैं opponent को नीचे, और उनको काफी जा wrestling करता है, और एक जो Sambo का fighter या जो डागिस्तानी fighter है, अगर दोनों के बीच में wrestling match कराएंगे, तो इस time के भी यह definitely है कि wrestling में, सीधा सीधा straight up wrestling में, एक freestyle wrestler हरा देगा, उसको point score करके जीच जाएगा, लेकिन अगर at the same time MMA में freestyle wrestling को integrate करना जादा easy नहीं है, as compared to Sambo और बाकि सारी च to freestyle wrestling MMA के अंदर UFC के अंदर, तो भाईयो यही सारी चीजे थी जो कि मैंने research करके रखी थी आप सब को बताने के लिए, अब आप सब मुझे अपना opinion बताएं कि आपका क्या opinion है freestyle wrestling और डागिस्तानी wrestling के बीच में UFC के point of view से, तो जो भी अपना opinion होगा, प्लीज मुझे नीचे comment क करके जरूर बताएं का, आप सब के पास कोई और knowledge होगा तो वो भी मेरे साथ share करिएगा, क्योंकि definitely देखिए, मैं भी एक इंसान हूँ, मैं भी कुछ चीज़े miss out कर सकता हूँ, तो जरूर से अपनी चीज़ो भी अपना information भी जरूर नीचे comment section में add करिएगा, subscriber goal जो आज का ह 1800 सब्सक्राइबर का, उसको भी हिट करवा दीज़ेगा जरूर से, और अगर आपको वीडियो पसंद आयागो तो वीडियो को like कर दीज़ेगा, अपने दोस्तों के साथ share भी कर दीज़ेगा, till then मिलता हूँ, आप सबको next वीडियो में अगले update के साथ, बाई बाई